Okay, तो link layer services, right? So in this video we are going to talk about the services that data link layer provides us. तो जैसा कि अगर आपको ध्यान हो, लास्ट वीडियो में मैंने मेंशन किया था, दो पार्ट हैं data link layer के, दो सब लेयर्स हैं, one is LLC and one is MAC. थोड़ा सा बता देता हूँ आपको चीज़ों के बारे में। जो लॉजिकल लिंक कंट्रोल है, तो ये क्या करेगी, जो मैंने बताया था ना कि लिंक टू लिंक जो डेटा डिलीवर करना है, ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहला तो इसका काम है framing करने का। Framing का वही मतलब है यार, जो हमने नेटवर्क रेफरेंस मॉडल्स पढ़े थे ना, उसमें हमने देखा था यार पैकेट बनता है कैसे बनता है, सेगमेंट बनता है ट्रांसपोर्ट लेयर पे कैसे बनता है, frame बनते हैं data link layer पे। तो वहां पे हमने जो आइडिया दिया था वही framing है। क्या आइडिया था कि जो मेजर डेटा था, मेन डेटा, let's say 500 MB की कोई फाइल थी, वीडियो ऑडियो व्हाटएवर, वो भेजनी है आपको नेटवर्क में। मान लो Facebook पे अपलोड करनी है कोई वीडियो, या अपनी let's say WhatsApp पे आपने कोई uh, भेजनी है किसी फैमिली मेंबर को, व्हाटएवर। तो 500 एमबी क्या होता है, छोटे छोटे टुकड़ों में जाता है। उनको हम क्या बोलते थे, हमारे अलग अलग लेयर पे अलग अलग नाम देते थे। तो जनरल नाम है इसका डीयू, डेटा यूनिट। जब तक ये एक्चुअल पार्ट है, मतलब इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं है। मान लो जब ये डीयू भेजना है तो आ, क्या करेगी ट्रांसपोर्ट लेयर, इसके साथ अपना हेडर ऐड करती है, हेडर ऑफ ट्रांसपोर्ट लेयर। तो ये क्या बन जाता है, pdu of what, transport layer, जिसको हमने क्या बोला था, सेगमेंट। तो ऐसे ही जब ये जाएगा तुम्हारा किस पे, नेटवर्क लेयर पे, तो एज it is गया DU header of transport, then network layer अपनी हेडर ऐड कराएगी, तो ये pdu क्या कहलाएगा फिर आपका, पैकेट। सेम जब यही किसके ऊपर आ जाता है तुम्हारा, data link layer के ऊपर, DU header of transport layer भी था इसके अंदर, नेटवर्क लेयर। तो जो data link layer क्या करेगा, अपना हेडर ऐड करेगा, ठीक। और एक और खास बात क्या होती है data link layer की, कि ये ट्रेलर, ट्रेलर भी ऐड करता है। ट्रेलर मतलब कि जो लास्ट में, डेटा के लास्ट में बिट्स लगती है, हम बात करेंगे इसकी। और ये जो एंटायर पार्ट है, फिर अगर आप देखोगे दिस, इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं framing, कि डेटा के साथ हेडर और ट्रेलर जो भी रिक्वायर्ड एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लगानी है, सो that इसको आप लिंक पे एक डिवाइस से अगले डिवाइस तक भेज पाओ। ऑलराइट, जैसे एक स्विच पे आपके ऐसे डिवाइसेस लगे हैं, एक दो तीन चार, इसका मैक एड्रेस ए है, इसका बी सी डी, तो ये एक ही लिंक है ना, मतलब स्विच सेम नेटवर्क पे तो है, टेन डॉट वन है, टेन डॉट टू है। अब ए को और डी को, let's say PC one को पीसी फोर को डेटा भेजना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फिर अपना सोर्स मैक भी और अपना उसका डेस्टिनेशन का मैक भी लगाना पड़ेगा। तो ये सब कहाँ होता है आपका इस हेडर पार्ट के अंदर की जहां पे आप बताते हो who is the source and who is the destination, जहां पे आप फिजिकल आइडेंटिफिकेशन लगाते हो। रिमेंबर इन नेटवर्क लेयर हम यहाँ पे फिजिकल की बजाय लॉजिकल आइडेंटिफिकेशन लगाते थे, source IP destination IP, right. तो नेटवर्क के जो डिवाइस थे नेटवर्क लेयर वाले राउटर, वो डेस्टिनेशन आईपी पे काम करते हैं। ऐसे ही हम आगे पढ़ेंगे जब लैन और स्विचिंग पढ़ेंगे थोड़ा बहुत at the you know ending section of this chapter हम स्विचेस पढ़ेंगे, स्विचेस कैसे काम करते हैं। तो स्विचेस डेस्टिनेशन मैक पे काम करते हैं, राउटर्स डेस्टिनेशन आईपी पे काम करते थे। So will talk about that, but the point is वो पार्ट कहाँ पे हो रहा है, हेडर में। ट्रेलर हम अगली जो वीडियो रहेगी, फर्स्ट हम क्या सर्विस uh, पढ़ रहे हैं, framing. जब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे ना सर्विस हमारी इस सब लेयर की, जो सेकंड uh, पहली कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी framing, सेकंड होती है link to link reliable data delivery. उसके लिए क्या होता है फिर भाई, डेस्टिनेशन सोर्स को बताए कि जो तुम डेटा भेज रहे हो वो मेरे को एग्जैक्ट एरर फ्री मिल गया है कि नहीं, राइट। तो तभी तो वो रिलायबल डिलीवरी हुई ना, कि बातचीत है सोर्स के और डेस्टिनेशन के बीच में, खराब डेटा डिस्कार्ड हो गया, एक्चुअल एग्जैक्ट डेटा रिसीव हो गया। तो यहां से हम क्या बातें करी हमने, इसके दो फंक्शन framing और आ, क्या बोलते थे उसको, एरर फ्री डिलीवरी या फिर reliable delivery from one link to another link. तो framing क्या है यार, वही मैंने बता दिया आपको, इनकैप्सुलेट करना डेटा पार्ट को with respective headers and trailers. और यही सब बातें यहाँ पे लिखी होंगी अगर आप देखोगे। मीडिया एक्सेस कंट्रोल हम फिर किसी और वीडियो में बात करेंगे। First we are talking about what the first two responsibility of LLC. Framing है, um, ये सब वही बातें हैं I guess, इसमें कुछ ऐसा नहीं है अलग से बताने का। हाँ ये देख लो यार कि अब जो अगली वीडियो रहेगी हमारी ना एरर कंट्रोल वाली, जो जो हमारी रिलायबल डिलीवरी, रिलायबल का मतलब क्या होगा कि रिसीवर को पता चले कि भाई जो डेटा है जो भेजा जा रहा है सेंडर की तरफ से वो एज इट इज वही डेटा है या उसके साथ छेड़खानी हुई है, ठीक है। तो मान लो एक ये पर्टिकुलर इसके अंदर डेटा है frame के अंदर, इसके साथ हेडर लगा है, header of data link layer, then trailer लगा है data link layer का। जब ये भेजा जाएगा सेंडर की साइड से, किसकी साइड, रिसीवर की साइड, तो फिजिकल लेयर पे आएगा ना data link layer के बाद फिजिकल, फिजिकल लेयर मतलब कि वन जीरो वन जीरो की फॉर्म में भेजा जाएगा। जब रिसीवर इसको रिसीव करेगा, रिसीवर की फिजिकल लेयर किसको हैंड ओवर कराएगी, Data link layer को। Data link layer सबसे पहले तो हेडर चेक करेगी डेस्टिनेशन का कि भाई हाँ क्या ये मेरे ही लिए है कि नहीं, ओके जी मेरे लिए ही है, और किस सोर्स ने भेजा वो सोर्स का मैक भी उसके अंदर होगा। बट एनीवे हम इंटरेस्टेड है यहाँ पे कि अब ये ना पूरे डेटा को रीड करेगी और फिर इस ट्रेलर की पार्ट की तरफ जाएगी। तो जब सेंडर ने भेजा था इसको, ध्यान से सुनना, सेंडर ने जब भेजा था तो इस पूरे डेटा के ऊपर ना एक एल्गोरिदम रन किया होगा, ठीक है। मान लो कि ये इस इमेज का ये वाला पार्ट है, ठीक है, उस डेटा के अंदर इस इमेज का ये वाला पार्ट गया है, तो इसके ऊपर एक एल्गोरिदम चला होगा और वो एल्गोरिदम क्या करता है, इससे ना एक वैल्यू कैलकुलेट करता है जिसको हम बोलते हैं चेकसम। मान लो ये वैल्यू है one two at the rate three hash A B nine, okay, ये चेकसम की वैल्यू। तो इसने क्या कर दी, ये वैल्यू यहां डाल के भेज दी सेंडर ने। जब रिसीवर पे ए आई तो इसने पूरे डेटा को कैलकुलेट चेक किया, प्रोसेस किया, एल्गोरिदम रन किया, सेम एल्गोरिदम, और फिर चेकसम की वैल्यू रिकैलकुलेट करो करी। देखो when a frame arrives at the destination the checksum is recomputed. अगर ये नई वैल्यू जो चेकसम पे रिसीविंग की साइड पे कैलकुलेट हुई है, अगर ये डिफरेंट होगी किससे, जो सेंडिंग साइड की तरफ से मिली थी, ठीक है, मतलब कि जो इस ट्रेलर के अंदर जो वैल्यू थी और रिसीवर ने जो वैल्यू कैलकुलेट कर रही है वो अगर डिफरेंट आती है तो इसका मतलब लिंक लेयर को पता चल जाएगा एरर है, और एरर के करेक्शन या डिटेक्शन तो डिटेक्शन तो हो ही गया है, तो उसके रिगार्डिंग फिर अब आगे स्टेप्स लेने हैं भाई, उसको डिस्कार्ड करना है बिल्कुल टोटली frame को, या फिर सेंडर को बताना है कि भाई रिट्रांसमिट करो उसमें गड़बड़ थी, वो कुछ भी हो सकता है, हम आगे बात करेंगे। So this is the way, this trailer, this checksum calculation is the way that data link layer makes sure they get to know about the errors. ठीक है, और ये रिसीविंग साइड पे होना है because sender ने तो भेज दिया ना, रिसीवर ही तो पता करेगा पूरे डेटा को प्रोसेस करके कि भाई एरर है या नहीं है। तो ये भी किसका, तुम्हारा framing का ही एक तरह से पार्ट है। So I hope that makes sense. Then हमारा फिर ये तो मैं आपको बता ही चुका हूं कि जो frame बनता है, अच्छा एक और चीज इसमें ये है, frame जब बनता है, um, जो अलग अलग टेक्नोलॉजीज है उनमें मे बी frame का साइज फिक्स हो, मे बी वेरिएबल हो। जैसे इन्होंने लिखा है कि जो एटीएम है, पहले जो वैन में वो चलती थी टेक्नोलॉजी, क्या बोलते हैं तुम्हारी वाइड एरिया नेटवर्क में लीज लाइन के लिए एटीएम एसिंक्रोनस ट्रांसफर मोड, हम बात करेंगे आगे I guess किसी वीडियो में विल टॉक, या फिर हम कर चुके हैं, I don't know, but yes MPLS की मैं शायद बात कर चुका हूँ। हाँ, तो एमपीएलएस भी ऐसी एक वैन टेक्नोलॉजी है, लीज लाइन, ऐसी एटीएम उससे पहले थी, और अभी जो करंट बज है नेट, नेटवर्किंग में या मार्केट में वो एस डी वैन का है। But yes maybe will talk somewhere about ATM also. या फिर इतना जान लो यार कि जो एटीएम थी वो एक ऐसी टेक्नोलॉजी थी जो तुम्हें याद है, अम, हमने क्या बोला था कि भाई मान लो किसी कंपनी का एक ये लोकल एरिया नेटवर्क है, एक ये लैन है, ऐसे मल्टीपल लैन्स है अलग अलग लोकेशन पे, और एक हेडक्वार्टर है, मान लो ये हेडक्वार्टर है, तो अलग अलग ब्रांचेस को हेडक्वार्टर से जुड़ने के लिए ये जो लीज लाइन लेती है कंपनी, इंटरनेट वाली लाइन नहीं है ये, सर्विस प्रोवाइडर से प्राइवेट कनेक्शन है ये। तो शुरू में ये एटीएम की लीज लाइन हुआ करती थी, asynchronous transfer mode. But technologies change होती रहती है भाई, बेहतरी आती रहती है, तो फिर हम MPLS was more popular, nowadays SD WAN is more popular, that's why SD WAN में बहुत सारी जॉब्स और वो, तो यहाँ पे नेटवर्क ऑटोमेशन की बातें आती है, कंट्रोलर, सॉफ्टवेयर डिफाइंड नेटवर्किंग की बातें आती है। That we'll talk about you know at the ending section of this course DCN. But फिलहाल जस्ट जान लीजिए कुछ टेक्नोलॉजीज में जो frame का साइज है वो फिक्स होता है। frame का साइज फिक्स, जैसे कि 48 बिट का डीयू और 5 बिट का या बाइट का सॉरी हेडर, हेडर या ट्रेलर जो भी आप बोलो उसको, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन टेक्नोलॉजी। तो फिक्स रहेगा हमेशा भाई, 53 बाइट के ही सारे के सारे फ्रेम्स जाएँगे। But on the other hand अगर आप लैन में जो हमारी नॉर्मल लैन है, ईथरनेट लैन जो हम यूज करते हैं, क्योंकि अभी वर्ल्ड वाइड जो सबसे फेमस लोकल एरिया नेटवर्क की टेक्नोलॉजी है वो ईथरनेट है। बात करेंगे हम एंडिंग सेक्शन में अगेन इसी चैप्टर में। ओके, तो ईथरनेट में आप वेरिएबल साइज हो सकता है। तो frame का जो साइज है, जो डेटा यूनिट डेटा पार्ट है, वो मिनिमम 46 बाइट से लेके मैक्सिमम 1500 बाइट तक हो सकता है, ठीक है। इतना कम से कम डेटा भेज सकते हो, इतना ज्यादा से ज्यादा डेटा भेज सकते हो। इसको फिर भेजने के लिए आपने हेडर लगाने, ट्रेलर लगाने, तो जो हेडर और ट्रेलर का साइज मिला के है वो मिनिमम 18 से लेके 26 बाइट तक हो। आप देख रहे हो ना, हेडर का साइज वेरी कर सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जानना। ये हम ऑलरेडी पहले बात कर चुके हैं कि भाई एक ही लेट्स से 500 एमबी की कोई फाइल है, उसको आप एक ही frame में डाल के क्यों नहीं भेज रहे। पहला तो ये चीज समझो कि जब हमने शुरू की थी नेटवर्किंग, उस टाइम पे डिवाइसेस में इतना हार्डवेयर ही नहीं था कि वो सपोर्ट कर सके इतना बड़ा डेटा साइज। आज के टाइम पे फॉर वंस लेट्स बिलीव कि ऐसा पॉसिबल है, बट अगर मान लो ये frame भेजते हुए कोई एरर आ गया और रिसीवर बोले कि भाई मेरे को ये frame दोबारा भेजो, बोलो 500 एमबी, ठीक है। अगर 500 एमबी के आपने हजार या लेट्स से 100 पाँच पाँच एमबी के टुकड़े कर रखे होते और एक टुकड़ा मिस हो गया होता 5 एमबी का, तो वो ही टुकड़ा सिर्फ आपको वापस भेजना है। तो सोचो किसमें फायदा है। तो ये कुछ बातें हैं जिसकी वजह से we have that smaller size of data that we send in the network, है ना। तो that is framing basically. I I guess you got the idea. ऊपर से डेटा आया, उसके साथ हेडर लगाना फॉर फिजिकल आइडेंटिफिकेशन, ट्रेलर लगाना फॉर एरर detection, and this is basically known as framing. This encapsulation is known as framing. तो आई गेस इस वीडियो में इतना काफी, इतना ही रखते हैं। फ्लो कंट्रोल की बात करेंगे हम अगली वीडियो में। So I see you guys in the next one. Bye bye and take care.